मुझा वानी, कितने खुशी हो रही है, आज टीजर और ट्रिलर बाउंच हुआ, फिल्म का एक कलाकार करिया बहुत बड़ा देश होता है, जब किया हुआ का, दो एबिशियर करते हैं और जब बाहर आता है, सबसे पहला रिएक्शन आपका क्या है? I think, सबसे ज़्यादा एक्सपेक्ट जो कर रहे हैं, वो है मेरे पेरेंस, तो उनका, उनके व्यूज मेरे बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हैं, किसी पी आर्टिस के लिए, यह चीज़े बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, कि उसके फैंस, नहीं उनके जो चाहा के, जो प्यार करने बाले हैं, उनको उनका पसंदा है, तो वही मेरे ले रिवाड होगा। मेरा किरदार का नाम है साधना और यह है आनन तो साधना ऐसी है कि वो किसी के बाप से नर्टी सिर्फ अपने बाप से नर्टी तो वो चीज है और जब एक लड़का उसके प्यार में पढ़ता है और कुछ टाइम बाद वो लड़की भी उसके प्यार में पढ़ जाती है बट वही के फादर है बहुत जार्ट है वो कभी नहीं चाहेंगे कि वो अपने से नीचे घर में शादी हो या फिर प्यार करें जार्ट है यह फिर पर इसे भी क्या जाना काम कर चुकी है और मैं तो नवस तरह मेरा पेला टाइम था और मैं कुछ शॉटिंग्स कर चुका हूं पर तो अलग होता है उसका और जैसी शुरू किया हम लोगों ने कुछ दिन मतलब इनों ने मुझे इतना मतलब हैल्प किया जो हम लोग टेक्स मतलब दे रहे थे उनको मतलब सात में किसे हाँ इंप्रोवाइस के आम लोगों ने और बहुत मुझे पोल दिया अंदर से मैं काफी चीद़ बननी भी दी तो एक्टिंग को लेकर के बहुत कुछ सीखा है मैंने अंदर से और कैरेक्टर के बार में ये कह बनाने लगा तो उसकी से मैं बहुत कनेक कर बाता हूं फिल्म के अंदर की मैं रियल लाइफ में भी यही करता हूं और मुझे फिल्म में भी यही करने का महुका मिला तो बहुत खुशी है और मैं उनकी पेंटिंग बनाता हूं इनको देता हूं तो बहुत खुशी होती है और फिर आगे केमिस्ट्री डेवलप होती है और बहुत अच्छे से फिल्म जाती है, बहुत पुप्सूरत तरीका से लिखाए इतरों से खबरे मिलें कि आप आप टीवी निंकर भी तो मैं तो मैं अगर आप बोले कि क्या चूज करेंगी वह मैं नहीं कर सकी दोनों की अलगले क्वालिटीज है दोनों की अलगले बेस्ट क्वालिटीज है पर आपको वक्त कम मिलता है एक सीन को इंप्रोवाइस करने का तो उस कम वक्त में आपको बहुत अपना बैस देना पड़ता है, और कंपालिटीवली फिल्म में आपके पास बहुत टाइम होता है, रिरेक्टर आपको बहुत ही इत्मिनाम से बेठके आपको चीजे समझाता आपको space मिलता है कि आप और improvise कर सकते हैं, कैसे और अच्छा कर सकते हैं So that's the difference को इसको इसे करें है आपको अच्छा कर सकते हैं अब मैंने स्टार्ट किया कलर्स के उडान से स्वरागी नहीं से तो इसे उडान किया फिर एक आसा एसे बी और बाकी एपसुडिक्स के हैं तुमें ही पूलूंगी, I've been blessed with the best बहुत अच्छे लोग मुझे मिले काम करने के लिए और in fact, मुवी में भी मला मेरा बहुत अच्छा अच्छा एक्स्पिरिंस्टा है अनुपम में च्योर, I'm entertained, I'm not bored I'm having my meals on time, I'm sleeping on time so, बहुत केर के आनको आप में तुमें अच्छा एक लोगों की तरह ही तुछ साइट थी मैं भी माइक पकटके लोग, इसलेपटीज के इंट्रव्यू इसलेटी थी जो कि मेले बहुत एक्साइटिंग ता और अभी भी मुझे अगर किसी मूवी में जॉनलिस्स का रोल मिलता है तो I think मैं एक सेकिंद के लिए भी सोचुंगी ने कि शुड़ा दू दू देस और तो, या तो कैसा रहा सफ़र जॉनलिस्स से लेके बॉलिवूड करका कैसा रहा सफ़र मैंने कहीं बताया नहीं है बद यह था कि मैं आलिया भाइट और वारून दावन के लिए वेट कर रही थी इंटर्व्यू का उन्होंने बहुत जादा वेट का रहा था तो I was like no I have to be a celebrity now and I cannot make journalists wait for us तो वो चीज़ था, तो मैं पॉच्छ के दीरे दीरे और उन्हों क्या कहना होगा कैसी दीरा रहा है तो फुरी फिल्म के बारे में, जब रहा है प्रे रहा है बारे में बारे में गुच्छ करना है अन्सेट तो काफी चीज़े हुई हैं मैं क्या क्या बता हूं अब एक यूपी में जो भाशा होती है ना तो मैं थोड़ी अच्छी बोल लिता हूं तो मैं जब भी उस भाशा में बात करता हूं और इंका हसना शुरू हो जाता है तो इंको बोर नहीं दिया में हैं सेट पर कभी वह इंसे पूछ लो आप अठीग बहुत अच्छी होता है मेक अप दादा है मेक अप दादा इस तरह से करती हैं बहुत ही मदब को क्या है आप प्लीज प्लीज एटीन को जाके देटर में हमारी फिल्म देखिए हमने बहुत प्यार से बनाई है बहुत खून पशीना बिजली पानी सब के बनाई है और स्यिसली बहुत जाला मेहनत किये और आप कही ना कहीं कनेक कर राएंगे स्याइ चिलहत में हम लोगों ने किया है शूट और बहुत ही अच्छा शूट निकल के आ है अब भी करेंगे तर्शलों से लगा अच्छाओंगा लोगों की जरूर मैं कहना चाहूंगा लोगों की जरूर हमारी फिल्म देखें हैं 18th August को रीलीजो हुरी है और बहुत ही मैनत की हम लोगों ने और बहुत excited है फिल्म कहा हुआ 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 है तरह लोगों चाहते है कि पसंद करेंगी लोग और सराएंगे काम को अरिए इंस्देंस उत्र रहत बतार अगोग इस बटा लूए को मतलब इंसिदेंट और वा एक फॉल्स न्हां गशुट करहे थे और इक लड़का है कि मैं शुट ने कि मैं भीच में ख़डा है इंज आये हम जाते हैं आपने कर लो सोटे वह चुरू हो गया, और पीछे लगा हुआ हम तो यहीं फड़े, हम यहां से लेगा, इसका चुरू हो गया, और फिर उसने बोला कि हमें हमें ही रोईनी का नंबर दो, तब हमें यहां से जाएंगी, तो वह हिलने को तयार रहे था, तो फिर हमने प्रिंसिपल को बुलाए कि यहां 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 और फिर रिवॉल्वर, वह किसी और को बोल रहे है कि साधना का नंबर दिल्वा, नहीं तो तू आज अज तो इसके बाद हम लोग मार्किट में हैं, मेरे पेदाईश्य मतुरा की है, जी और मैं पली बड़ी जी बिल्कुल, पेठा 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 आगरा कर, जी तो पेठा हमारे तो पेठा खाके बड़ी हो जो है, और पली बड़ी मेरी एदुकेशन अगरा सब डेली से होगे, और फिलाल मेरी कंगू भी मोंद रहे है, विसवाद पेठा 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 हमारे कटीं सो लोगों जबाद देघे, ठैक यू सो मुँ पर काम कोशिश मोट धिखानी की कोशिश कर रहा हूं तो बहुत काफी अच्छा है बहुत अच्छा है вокруг इसके लिए एक नहीं कोई मैंने यह दे कर सका। और वह यह देखते हैं के बारे में कैसा लगा इनों क ह्ताफ्स काम कर रहा है जी मुझे तो बहुत अच्छा लगा एक ऐसा लग जा था जैसे प्रोफेशनल के साथ काम दर रहा था था हलाकि नए कास्ट है नए लोग है फिल्म करी है मगर मैंने जो मेरा एक्सपिरेंस होगा एक दम प्रोफेशनल रहा है काफी अच्छा काम दिया है अब वादियों अबरने लेने के बात तो अब प्रधान की यड़की है रही जादी है प्रिंसेस कैसे हम लोग प्रिंसेस है गाओं की उसे हिसाब से उनका जो गरेक्टर है मैंने उनको प्रश किया है अठारा अगस्त को फिल्म रिलीज हो रही है और यही कहना चाहता हूं कि आप जरू जाए देखिए क्योंकि वालिवूड में जो रोमेंटिक फिल्में आती है यह भी रोमेंटिक फिल्म है इसमें भी प्यार है प्यार महबद है लेकिन यह बहुत डिफ्रेंट टाइम जो चाहिद करें देखिए गामत जो एक जो कहा अगली का फिल्म का जो चुटी है उसको इंजोई करना चीए तो गानी का नाम है पार्टी फुल ओन, टैंक्स फुल ओन, तो यही उससे दानी की तरों में लोग यही बताना चाहते हैं कि लाइफ जो हाँ उन्जॉय करने के लिए, इसलिए हमने यह गाना, बना